मादा चीताओं को लेकर बड़ी खुशकबरी दो मादा चीताओं को छोड़ने पर विचार इसी सब्ता हो सकता है बड़ा फैसला दो माँ से छोटे बाड़ों में कॉरिंटाइन चीतों को बड़े बाड़े में छोड़ने के चल रहे सिलसले के तहर तीन नर चीतों को छोड़े जाने के बाद अब पांच मादा चीताओं को लेकर मंधन चल रहा है हाला कि अभी तै नहीं है लेकिन बताया जा रहा है कि दो मादा चीता को इसी सब्दा बड़े-बाड़े में छोड़ा जा सकता है बाकी बचे तीन मादा चीताओं को अभी छोटे बाड़े में ही इंतजार करना पड़ेगा वाइड लाइफ अधिकारी और अन्य वन्य जी विशशक की इस आकलन में जुटे हुए हैं कि पांच मादा चीताओं में से पहले किसे बड़े-बाड़े में छोड़ा जाए इसको लेकर शनिवार की सुबा कूनों में विशशक्यों की बैठक हुई थी हलांकि तीनों नर्चीते बड़े-बाड़े में सर्वाइब कर चुके हैं लेकिन मादा चीता को लेकर विशशक के पूरी तसली के बाद ही कोई निरनाई लेना चाहते हैं पता जा रहा है कि दो मादा चीता सबसे बहतर स्थिती में नजार आ रही है और उन्हें इसी सब्ता छोड़ा जाएगा शुक्रवार की सुबा बड़े-बाड़े में चोड़े गए तीसरे नर्चीते की मॉनेटरिंग के लिए चार सदस्य टीम तो नियमित लगी हुई है बड़े-बाड़े में चोड़ा गया तीसरा चीता छी स्थिती में है रही बात पांच बचे हुए मादा चीताओं की तो आगामे दिनों में इस्तितियों को देखकर निरने लिया जाएगा गौर्द लफिकी 17 सितंबर को नामिविया से 8 चीतों को भारत ला गया था तब पीम नरेंद मोदी ने छोटे बाड़ों में रिलीस किया था जहां इन्हें कॉरंटाइन में रखा गया था कि जीते नए महौल में खुद को ढाल सके अलाकि अब जीते दो महिने से अधिक का वक्त गुजार चुके हैं ऐसे में अब इनको धीरे धीरे रिलीस किया जा रहा है काजार आगाने वले वक्त में और जीते लाए जाएंगे